रायसेन के गांव ढिमरोली में शॉर्ट सर्किट के कारण गेहूं की खड़ी फसल में आग लग गई। वहीं बढ़ती हुई आग को रोकने के लिए किसानों ने रीपर बाइंडर के सहारे फसल को काटकर अलग किया। वहीं नगरपालिका के दमकल ने पहुंचकर ग्रामीणों की मदद से आग पर पूरी तरह काबू पाया। दरअसल ग्राम ढिमरौली में सुरेश कुमार के खेत में डीपी से बिजली की डोरी डली हुई थी। वहीं डीपी पर फॉल्ट होने पर डोरी ने आग पकड़ ली और शॉर्ट सर्किट होने की वजह से चिंगारियां गिरने के कारण गेहूं की खड़ी फसल में आग लग गई। आग को बढ़ने से रोकने के लिए किसानों द्वारा कोशिश की गई। इसी बीच नगर पालिका की दमकल पहुंच गई। वहीं चालक अजीज खान, फायरमैन शकील कुरैशी और ग्रामीणों ने मिलकर खेत में लगी आग पर काबू पा लिया। घटना से किसान का काफी नुकसान होना बताया जा रहा है।